दोस्तों, आज की सबसे पहली और बड़ी खबर, झारखंड में 15 अगस्त के बाद घोषित होगा सुखाड़। बड़ी खबर है। सुखाड़ पर चर्चा का जवाब देते हुए झारखंड के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा कि झारखंड में जिस तरह का वर्षापात हुआ है वह चिंता का विषय है। उन्होंने कहा कि वर्षापात 50 प्रतिशत से कम हुआ है। सरकार जल्द ही मुख्यमंत्री की अध्यक्षता में एक बैठक करने जा रही है। उन्होंने कहा कि वैसे तो सुखाड़ पर निर्णय अक्टूबर महीने में होती है, लेकिन विशेष परिस्थिति में अगस्त महीने में भी सुखाड़ की घोषणा की जाती है। बड़ी खबर है, शिक्षा मंत्री श्री जगरनाथ महतो की बिगड़ी तबीयत, हॉस्पिटल में एडमिट। झारखंड के शिक्षा मंत्री श्री जगन्नाथ महतो की तबीयत अचानक खराब हो गई है। बताया जा रहा है कि मंत्री का बीपी बढ़कर 170 बटा सौ के स्तर पर पहुंच गया है, जिसके बाद उन्हें पारस हॉस्पिटल में एडमिट किया गया है। हॉस्पिटल में मंत्री को ऑक्सीजन सपोर्ट पर रखकर हैदराबाद के डॉक्टर से संपर्क किया गया है। झारखंड विधानसभा में खतियान आधारित स्थानीय नीति निर्धारण की उठी मांग। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र में शून्यकाल के दौरान खरसावां के जेएमएम विधायक दशरथ गागराई ने खतियान आधारित स्थानीय नीति निर्धारण करने की मांग की। विधायक गागराई ने शून्यकाल में मामले को उठाते हुए कहा कि झारखंड सरकार के अधीन तृतीय व चतुर्थ वर्गीय पदों पर नियुक्ति प्रक्रिया में शत प्रतिशत स्थानीय युवाओं की भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए राज्य की अपनी एक स्थानीय नीति परिभाषित होनी चाहिए। उन्होंने सदन के माध्यम से सरकार से मांग करते हुए कहा कि झारखंड में खतियान आधारित स्थानीय नीति का निर्धारण किया जाए। बड़ी खबर है, देश में मंकी पॉक्स से पहली मौत की पुष्टि। मंकी पॉक्स वायरस से हिंदुस्तान में पहली मौत की पुष्टि हो गई है। बताया जा रहा है कि सैंपल एलएपीएनआईवी में टेस्ट किए गए थे और बाद में उन्हें पुणे वायरोलॉजी संस्थान भेजा गया था। मृतक में 26 जुलाई की रात में लक्षण दिखे थे, जिसके बाद हॉस्पिटल में सुबह भर्ती कराया गया था। बताया गया कि इलाज के दौरान उन्होंने असामान्य मरोड़ की तकलीफ और सांस लेने में, लेने में समस्या हो रही थी। मृतक के संपर्क में 20 लोग आए थे। इनमें परिवार, दोस्त और फुटबॉल मैच के दौरान स्थानीय टीम के साथी शामिल हैं। बड़ी खबर है, झारखंड विधानसभा में हंगामा, बीजेपी विधायकों ने की झारखंड को सूखाग्रस्त घोषित करने की मांग। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के दूसरे दिन सोमवार को विपक्षी बीजेपी के विधायकों ने झारखंड को सूखाग्रस्त का दर्जा दिए जाने की मांग को लेकर सदन में हंगामा किया, जिसके बाद विधानसभा अध्यक्ष को सदन की कार्यवाही दो बार स्थगित करनी पड़ी। सदन की कार्यवाही सोमवार को सुबह 11 बजे से जैसे ही शुरू हुई, किसानों की पारंपरिक पोशाक पहने बीजेपी विधायक सदन के बीचों बीच आ गए और हंगामा किया, जिसके कारण प्रश्नकाल बाधित हो गया।
लोकसभा में कांग्रेस सांसदों का निलंबन हुआ वापस। मानसून सत्र के दौरान लोकसभा में चल चला आ रहा गतिरोध खत्म हो गया। सोमवार को लोकसभा से निलंबित सांसदों का निलंबन खत्म हो गया। इसी के साथ सदन में महंगाई के मुद्दे पर चर्चा भी शुरू हो गई। दरअसल लोकसभा में हंगामे के आरोप में कांग्रेस के चार सांसदों ज्योति मणि, राम्या हरिदास, मणिकम टैगोर, टीएन प्रतापन को पूरे सत्र के लिए निलंबित किया गया था। सोमवार को विपक्ष की सहमति से इन सांसदों का निलंबन वापस लेने के लिए प्रस्ताव लाया गया था। इसी के बाद निलंबित सांसदों को लोकसभा की कार्यवाही में शामिल होने की अनुमति दी गई। बड़ी खबर है, झारखंड में वाहनों के फैंसी नंबर की होगी नीलामी। झारखंड में फैंसी नंबर को लेकर नीलामी की तैयारी चल रही है। इसके लिए विभागीय स्तर पर काम चल रहा है। नीलामी प्रक्रिया शुरू होने में लगभग तीन महीने का समय लगेगा। वर्तमान में फैंसी नंबरों के लिए एक लाख रुपए तक का चार्ज है। अलग अलग फैंसी नंबरों के लिए ग्यारह हजार से लेकर एक लाख रुपए तक का चार्ज लिया जाता है। नीलामी के माध्यम से फैंसी नंबरों का बेस प्राइस वर्तमान वाला ही रहेगा। वहीं सबसे अधिक बोली लगाने वालों को फैंसी नंबर का आवंटन किया जाएगा। फैंसी नंबरों को जारी करने की पूरी प्रक्रिया ऑनलाइन होगी। इसके लिए परिवहन विभाग की वेबसाइट पर फैंसी नंबर के लिए रजिस्ट्रेशन कराना होगा। जुलाई में संग्रहित हुए एक लाख अड़तालीस हजार नौ सौ पंचानवे रुपये जीएसटी। जुलाई महीने में वस्तु एवं सेवा कर संग्रह एक लाख अड़तालीस हजार नौ सौ पंचानवे करोड़ रुपए दर्ज किया गया, जो पिछले साल के इसी महीने की तुलना में 28 प्रतिशत अधिक है। 2017 में जीएसटी लागू होने के बाद से यह दूसरा सबसे बड़ा राजस्व है। वित्त मंत्रालय ने इस संबंध में बयान जारी करते हुए कहा, कुल मिलाकर सीजीएसटी पच्चीस हजार सात सौ इक्यावन करोड़ रुपए, एसजीएसटी बत्तीस हजार आठ सौ सात करोड़ रुपए, आईजीएसटी उन्यासी हजार पाँच सौ अट्ठारह करोड़ रुपए और उपकर दस हजार नौ सौ बीस करोड़ रुपए था। बता दें कि जून 2022 में कुल जीएसटी संग्रह एक लाख चौवालीस हजार करोड़ रुपए था। लगातार पाँच महीने से मासिक जीएसटी राजस्व एक दशमलव चार लाख करोड़ रुपए से अधिक रहा है, जो हर महीने लगातार वृद्धि को दर्शाता है। बड़ी खबर है, झारखंड विधानसभा में पेश हुआ 3,436 करोड़ रुपए का पहला अनुपूरक बजट। झारखंड विधानसभा के मानसून सत्र के दूसरे दिन सोमवार को झारखंड के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने विपक्ष के हंगामे के बीच तीन हजार चार सौ छत्तीस करोड़ पचपन लाख छत्तीस हजार रुपए का पहला अनुपूरक बजट पेश किया। वित्तीय वर्ष 2022-23 के लिए झारखंड सरकार का यह पहला अनुपूरक बजट है। इसमें सबसे अधिक महिला बाल विकास एवं सामाजिक सुरक्षा विभाग के लिए 688 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं।
इसके बाद पंचायती राज विभाग के लिए 624 करोड़ और अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अल्पसंख्यक पिछड़ा वर्ग कल्याण विभाग के लिए 426 करोड़ रुपए आवंटित किए गए हैं। इससे पहले बजट सत्र में एक लाख एक हजार एक सौ एक करोड़ का मूल बजट सदन पर रखा था। बड़ी खबर है, झारखंड में हेल्थ और कृषि विभाग में तबादला। झारखंड में स्वास्थ्य और कृषि विभाग में बड़े पैमाने पर तबादले किए गए हैं। स्वास्थ्य विभाग में लगभग पौने तीन सौ चिकित्सा पदाधिकारियों का तबादला किया गया है। वहीं कृषि विभाग में भी सैंतीस पदाधिकारियों को इधर से उधर किया गया है। सरकार की ओर से इसकी अधिसूचना जारी कर दी गई है। हेल्थ डिपार्टमेंट में जिनका ट्रांसफर हुआ है, उन्हें पंद्रह दिनों के अंदर नए स्थान पर योगदान देने का आदेश दिया गया है। वहीं कृषि विभाग ने सात दिनों के अंदर नए स्थान पर योगदान देकर रिपोर्ट करने का आदेश दिया है। देश में पिछले 24 घंटे में सामने आए कोरोना के सोलह हजार चार सौ चौंसठ नए मामले। भारत में पिछले 24 घंटे में कोरोना महामारी को लेकर राहत की खबर मिली है। सोमवार को स्वास्थ्य विभाग द्वारा जारी कोरोना बुलेटिन यानी ताजा आंकड़ों के अनुसार देश में बीते 24 घंटे में कोरोना के नए मामलों में भारी कमी आई है। इस दौरान कुल सोलह हजार चार सौ चौंसठ नए कोविड मरीजों के मिलने की पुष्टि की गई है। इस समय देश में कोरोना के कुल सक्रिय मामलों की बात करें तो ये आंकड़ा एक लाख तैंतालीस हजार नौ सौ नवासी है। वहीं अब तक देश में लगभग चार करोड़ चौंतीस लाख से अधिक लोग कोरोना के संक्रमण को मात देकर रिकवर होने के बाद हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो चुके हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि देश में अब तक कोरोना वैक्सीन की 204 करोड़ डोज लग चुकी है। बता दें कि देश में 7 अगस्त 2020 को संक्रमितों की संख्या 20 लाख, 23 अगस्त 2020 को 30 लाख और 5 सितंबर 2020 को 40 लाख से अधिक हो गई थी। भारतीय रेलवे स्टेशनों की बदलेगी सूरत, 40 से अधिक स्टेशन बनेंगे मिनी मॉल। इंडियन रेलवे अपने यात्रियों की सुविधाओं का हमेशा ध्यान रखता है। इसके लिए वह लगातार कोशिश में जुटा हुआ है। इसी कड़ी में स्टेशनों के कायाकल्प के लिए रेलवे 40 से अधिक रेलवे स्टेशनों को मॉल में बदल सकता है। इसके लिए रेलवे 17,500 करोड़ के पैकेज की तैयारी कर रहा है। इस राशि से आने वाले समय में स्टेशनों की इस तरह कायाकल्प किया जाएगा कि वे मिनी मॉल की तरह दिखाई देंगे। ये स्टेशन रूफटॉप प्लाजा से लैस होंगे। इनमें शॉपिंग सेंटर्स, फूड कोर्ट और रेस्तरां होंगे। इसके लिए बाकायदा ब्लूप्रिंट तैयार किया गया है।
केंद्र ने कहा, उज्ज्वला योजना के चार करोड़ लाभार्थियों ने नहीं कराया एक भी रिफिल। केंद्र सरकार ने सोमवार को संसद में बताया कि पिछले पाँच सालों में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के चार दशमलव एक तीन करोड़ लाभार्थियों ने एक बार भी सिलेंडर रिफिल नहीं कराया, जबकि सात दशमलव छः सात करोड़ लाभार्थियों ने एक ही बार सिलेंडर भरवाया। पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस राज्य मंत्री रामेश्वर तेली ने राज्यसभा को एक सवाल के लिखित जवाब में यह जानकारी दी। उच्च सदन में विपक्ष के नेता मल्लिकार्जुन खड़गे ने केंद्र सरकार से पीएमयूवाई के ऐसे लाभार्थियों का ब्यौरा मांगा था, जिन्होंने विगत पाँच वर्षों में एक बार सिलेंडर रिफिल कराया या नहीं कराया। बड़ी खबर है, इग्नू की जुलाई सत्र के लिए रजिस्ट्रेशन की तारीख बढ़ी आगे। Indira Gandhi national open university के जुलाई सेशन में एडमिशन की चाह रख रहे छात्रों के लिए बेहद बड़ी खबर सामने है। दरअसल इग्नू ने जुलाई सेशन के लिए रजिस्ट्रेशन की तारीख एक बार फिर से बढ़ा दी है। इसके तहत अब इस सत्र के लिए छात्रों को 12 अगस्त 2022 तक अप्लाई कर सकते हैं। अब ऐसे में जिन छात्र छात्राओं ने अभी तक आवेदन नहीं किया है, वे इस सत्र के लिए अप्लाई कर सकते हैं। अप्लाई करने के लिए छात्रों को आधिकारिक वेबसाइट IGNOU dot A C dot I N पर जाकर आवेदन करना होगा। बड़ी खबर है, रेलवे का बड़ा फैसला, अब स्टेशनों पर नहीं मिलेंगे इंक्वायरी काउंटर। रेलवे मंत्रालय ने सोमवार को बड़ा फैसला लिया है। फैसले के तहत स्टेशनों में इंक्वायरी काउंटर का नाम बदल दिया गया है। इन काउंटरों का नाम अब सहयोग होगा। यहाँ पर यात्री मदद ले सकेंगे। रेलवे बोर्ड ने इससे संबंधित आदेश सभी जोनल रेलवे को जारी कर दिए हैं। रेलवे मंत्रालय द्वारा इससे संबंधित आदेश जारी कर दिया गया है। आदेश सभी भारतीय रेलवे के सभी जीएम को भेजे गए हैं। रेलवे बोर्ड के अधिकारियों के अनुसार इंक्वायरी बूथ पर केवल पूछताछ का ही काम नहीं होता है। कई जगह बूथ पर व्हील चेयर मिलती हैं और यात्रियों को प्रॉपर गाइड किया जाता है। इस तरह यात्रियों को सहयोग किया जाता है। इसी को ध्यान में रखते हुए इसका नाम बदलने का फैसला लिया गया है।